हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? आई आप सब बहुत बढ़िया होंगे। और फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। भाइयों आज मैं इस वीडियो में फिर से Ignis x suit की क्रेट ओपनिंग करने वाला हूं। मैं एक बार x suit की क्रेट ओपनिंग कर चुका हूं, जिसके अंदर से मेरा कोई ढंग का आइटम नहीं निकला था। मैंने जब पिछली बार क्रेट ओपनिंग की थी तो मुझे x suit के अंदर से मात्र मिथिक इमोट और उसके अंदर से पेन, मॉली, मतलब उसके अंदर से मुझे सारे आइटम घटिया मिले थे। तो हम इस बार भी अपना क्रेट ओपनिंग के अंदर लक आजमाने वाले हैं, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए। अगर आपको हमारी ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर देना और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो भाइयों विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलिए अब हम शुरू करते हैं। तो चलिए क्रेट ओपनिंग स्टार्ट करने से पहले मैं अपने इस कंपेनियन को हटा देता हूँ, क्योंकि भाइयों जब हमारे पास कोई ढंग का आइटम होता है तो bgmi वाले हमें बिल्कुल भी क्रेट ओपनिंग में आइटम नहीं देते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने कंपेनियन को हटा दिया है और अब हम इसके अंदर क्रेट ओपनिंग करने वाले हैं। आप लोग देख सकते हैं मैंने इसके अंदर अब तक टोटल इक्यावन क्रेट को ओपन कर दिया और मेरा इसके अंदर से कोई भी ढंग का आइटम नहीं निकला है। तो चलिए अब हम इसके अंदर एक क्रेट ओपन कर देते हैं और हम देखते हैं हमें इसके अंदर से क्या मिलता है। आप लोग देख सकते हैं हमें पहली क्रेट के अंदर bgmi वालों ने दो कॉइन चिपका दिए हैं। आप लोग देख सकते हैं मेरा इस x suit वाली क्रेट के अंदर इतना घटिया लक है कि मेरा इसके अंदर से कुछ भी नहीं निकलता है। आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे फिर से एक क्रेट को ओपन किया और मुझे इसके अंदर से दो स्टोन मिले हैं। मतलब मैं क्या कहूँ, bgmi वाले ना मुझे इसके अंदर कोई मिथिक आइटम दे रहे हैं, ना मुझे x suit, ना ए एम आर, मतलब मुझे इसके अंदर से कोई भी ढंग का आइटम नहीं दे रहे हैं। मुझे इसके अंदर से मात्र एक से एक घटिया आइटम मिले जा रहे हैं, मिले जा रहे हैं। मैंने जब पिछली बार क्रेट ओपन की थी तो भाइयों मेरा उसके अंदर भी कोई भी ढंग का आइटम नहीं निकला था, मात्र मेरा उसके अंदर एक लॉयन वाला इमोट निकला था बस। तो चलो कोई नहीं, आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने करेक्टर को चेंज कर दिया और मैं यहाँ पे विक्टर दादा को लेकर आ चुका हूँ। तो चलिए हम फिर से एक दस यूसी में क्रेट को ओपन कर देते हैं। भाइयों मैं इस वीडियो के अंदर सारी क्रेट को दस यूसी और तीस यूसी के अंदर ओपन करने वाला हूँ, क्योंकि मैंने प्राइम प्लस को परचेस किया है। अगर आप लोगों को प्राइम प्लस परचेस करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमारे चैनल पर वीडियो चेक कर लीजिए। आप लोग उस वीडियो को देखकर हंड्रेड परसेंट प्राइम प्लस को परचेस कर पाएंगे। तो आप लोग एक बार उस वीडियो को जरूर चेक कर लेना। तो आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे दो चार क्रेट को ओपन किया है, लेकिन मेरा अब तक इसके अंदर से कोई भी ढंग का आइटम नहीं निकला है। तो चलिए अब हम इस बार टैप टैप वाली ट्रिक का यूज करने वाले हैं और मैं इस क्रेट को टैप टैप करके ओपन करने वाला हूं, क्योंकि टैप टैप वाली ट्रिक इस क्रेट के अंदर काम करती है। मैंने जब पिछली बार x suit के अंदर क्रेट ओपनिंग की थी तो मैंने भाइयों टैप टैप वाली ट्रिक का यूज किया था, उसके अंदर मेरे आइटम निकले थे। तो आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा टैप टैप किया और मैंने यहाँ पे एक क्रेट को ओपन कर दिया है। तो अब हम देखते हैं हमारा इसके अंदर से क्या निकलता है। निकल जा कुछ ढंग का, bgmi दे दो कुछ। अरे तेरी माँ की आँख।
क्या कहूँ भाइयों, आप लोग देख सकते हैं मुझे इसके अंदर से बार बार लगातार दो कॉइन मिले जा रहे हैं। आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे फिर से एक क्रेट को ओपन किया और मुझे इसके अंदर से होलो मिला है। मतलब मेरी अब तक इसके अंदर से ए एम आर नहीं निकली है, लेकिन मेरा इसके अंदर से four X, six X, red dot, holo सारे स्कोप निकल चुके हैं, लेकिन मेरा इसके अंदर से ए एम आर बिल्कुल भी नहीं निकली है। तो आप लोग देखिए मैंने अब यहाँ पे एक क्रेट को ए एम आर के अंदर भी ओपन किया है। अब हम इसके अंदर देखते हैं हमें क्या मिलता है। तेरी माँ की क्या बताऊँ भाइयों, इतनी गुस्सा आती है मुझे इन लोगों पे। ये मुझे हर क्रेट के अंदर देख सकते हैं आप लोग मात्र दो कॉइन दे रहे हैं। अब आप लोग बताइए इन दो कॉइन से मेरा क्या होगा? मतलब दो कॉइन में तो हम किसी भी आइटम को भी रिडीम नहीं कर सकते। भाइयों मैं आप लोगों से सच कह रहा हूँ, अगर आपके पास बहुत कम यूसी है, मतलब चार या पाँच सौ यूसी है, तो आप लोग इसके अंदर बिल्कुल भी वेस्ट मत कीजिए, क्योंकि आपका इसके अंदर से कुछ भी नहीं निकलने वाला है। आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे फिर से दस यूसी में एक क्रेट को ओपन किया और मेरा इसके अंदर पेन निकला है। ओ तेरी माँ की आँख, क्या बात है। चलो भाई ये अच्छा हुआ मेरा पेन टेन एक्स में हो गया। आप लोग देख सकते हैं मेरा ये पेन तीसरी बार निकला है और फाइनली ये वाला पेन हमारा टेन एक्स हो चुका है, जिसमें हमें एक सौ चालीस कॉइन मिल चुके हैं। तो चलो ये ठीक है, अगर bgmi वाले मुझे ऐसे ही कॉइन देते रहते हैं तो मेरी क्रेट ओपनिंग ठीक है, वरना भाइयों मेरा तो कुछ नहीं हो सकता। तो चलिए अब हम x suit के अंदर थोड़ा टैप टैप कर लेते हैं। अगर मेरा इसके अंदर से x suit निकल जाता है तो मैं गारंटेड में भी x suit को निकालने वाला हूँ, जिससे मैं अपने पोसाइडन x suit को अपग्रेड कर लूँगा। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे फिर से एक क्रेट को ओपन किया और मेरा इसके अंदर से भी दो कॉइन निकले हैं। मतलब bgmi वाले मुझे इसके अंदर आज मात्र कॉइन देने वाले हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे थोड़ा टैप टैप कर लेता हूँ, हो सकता है कि हमारा टैप टैप वाला थोड़ा लक काम कर जाए और हमारा कोई ढंग का आइटम निकल जाए। वैसे भाइयों मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ कि bgmi वालों की इतनी औकात नहीं है कि वो मुझे कुछ दे सकें, उनकी औकात बस इतनी है कि वो मुझे मात्र कॉइन दे सकते हैं। और आप लोग देखिए मुझे इसके अंदर फिर से दो कॉइन दे दिए हैं। भाइयों अब तक तो मेरा इस क्रेट ओपनिंग के अंदर कोई भी आइटम नहीं निकला है। चलिए मैं यहाँ पे अपने गेम को रीस्टार्ट कर लेता हूँ, क्योंकि हो सकता है कि रीस्टार्ट के बाद मेरा कोई आइटम निकल जाए। तो मैं डायरेक्टली इस पोस्टर के ऊपर क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पे दस यूसी में एक क्रेट ओपन करने वाला हूँ। भाइयों बहुत बार ऐसा होता है कि हमारा रीस्टार्ट पे लक चेंज हो जाता है। तो आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे फिर से एक क्रेट को दस यूसी में ओपन किया और यहाँ पे देखिए भाइयों बहुत देर तक थोड़ा मतलब लाइट इफेक्ट ज़्यादा हुआ है इसके अंदर, मेरे इसके अंदर जरूर ओ तेरी बहन की क्या कहूँ भाइयों, मैं वीडियो के अंदर गाली नहीं देता हूँ, लेकिन आज bgmi वाले गाली खाने के काम कर रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं मुझे इसके अंदर से कितनी घटिया हेलमेट दी है। अब तक मेरा इसके अंदर से कोई भी ढंग का आइटम नहीं निकला है, ना मेरा इसके अंदर से कोई मिथिक सेट निकला है, ना मेरा इसके अंदर से x suit, ना ए एम आर, ना बैकपैक, मतलब मेरा इसके अंदर से कोई भी ढंग का आइटम नहीं निकला है। मुझे मात्र bgmi वालों ने इसके अंदर एक हेलमेट की स्किन चिपका दी है। भाइयों अगर आपने इसके अंदर क्रेट ओपनिंग की और अगर आपका इसके अंदर से कोई भी ढंग का आइटम निकला है तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। आप लोग देख सकते हैं आज की तारीख में तो मात्र मुझे bgmi वाले इसके अंदर से दो दो कॉइन दे रहे हैं।
मेरा अब तक इसके अंदर कोई भी आइटम नहीं निकला है, आप लोग देख सकते हैं। मतलब मैं क्या कहूँ भाइयों, मेरा लक तो इतना ज़्यादा झंड है, मैं अगर कभी भी किसी के अंदर भी क्रेट ओपनिंग करता हूँ तो मेरा उसके अंदर से कोई भी आइटम नहीं निकलता है। मतलब छोड़ो यार, मैं क्या कहूँ, bgmi वालों का भाइयों कुछ नहीं हो सकता। bgmi वाले बिल्कुल ही गिरे हुए हैं उनका, वो बस भाइयों हम लोगों से रुपए कमाना चाहते हैं। वो कभी भी आपको क्रेट ओपनिंग में कोई भी ढंग का आइटम नहीं देते हैं। हाँ, अगर आप लोग बीस तीस हज़ार रुपये गेम के अंदर लगाते हैं तभी आपके इसके अंदर से आइटम निकलते हैं। अगर आप सोचते हैं कि हमारा दस या बीस यूसी के अंदर कोई ढंग का आइटम निकल जाएगा तो भाइयों आप भूल जाइए, क्योंकि अगर bgmi वाले दस या बीस यूसी के अंदर आपको कोई ढंग का आइटम देने लगे तो कोई भी गेम के अंदर क्रेट ओपनिंग नहीं करेगा। भाइयों बहुत ही बंदे जब ज़्यादा लकी होते हैं तभी उनका दस या बीस यूसी के अंदर कोई आइटम निकलता है, वरना आप लोग इसके अंदर क्रेट ओपनिंग करते रहिए, क्रेट ओपनिंग करते रहिए, आपको लक से पहले इसमें कुछ भी नहीं मिलने वाला है। आप लोग देख सकते हैं मैं इसके अंदर कितनी क्रेट ओपनिंग कर चुका हूँ। मैं इसके अंदर टोटल सड़सठ क्रेट को ओपन कर चुका हूँ, लेकिन मेरा इसके अंदर से अब तक कोई भी मिथिक सेट नहीं निकला है, ना मेरा इसके अंदर से बैकपैक, ए एम आर, ना X suit, मतलब मेरा इसके अंदर से कोई भी आइटम नहीं निकला है। जो इस क्रेट के अंदर ढंग के आइटम है उनमें से मेरा कोई भी आइटम अब तक नहीं निकला है। आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे फिर से एक क्रेट को ओपन किया और मुझे इसके अंदर से भी दो कॉइन ही मिलेंगे। आप लोग देख सकते हैं भाइयों मुझे इसके अंदर से भी मात्र दो कॉइन मिले हैं, क्योंकि भाइयों मुझे bgmi वालों की औकात पता है कि वो हमें क्रेट ओपनिंग के अंदर क्या दे सकते हैं। मैंने इतनी बार क्रेट ओपनिंग की है x suit के अंदर, ग्लेशियर एम फोर के अंदर, मेरा कभी भी कोई भी आइटम बड़ी आसानी से नहीं निकला है। मतलब दस या बीस यूसी के अंदर मेरा कोई भी आइटम अब तक नहीं निकला है। अगर आपका दस यूसी के अंदर X suit निकला है तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। भाइयों मेरा एक फ्रेंड है जिसका मात्र मात्र पंद्रह बीस क्रेटों के अंदर X suit, A M R, backpack, helmet सब निकल गया। मतलब उसने बस मात्र एक बार प्राइम प्लस को परचेज किया, उसके अंदर उसके सारे आइटम निकल गए। आप लोग देख सकते हैं मुझे यहाँ पे फिर से bgmi वालों ने ग्रेनेड चिपका दिया है। मतलब गेम वाले मुझे इसके अंदर से मात्र नेट, मॉली, पेन यही आइटम बार बार चिपका रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं मेरा शुरुआत में पेन टेन एक्स हुआ था, उसके बाद मेरा ग्रेनेड भी टेन एक्स हो चुका है। तो चलिए भाइयों हम फिर से इसके अंदर एक क्रेट को टैप टैप करके ओपन करने वाले हैं, क्योंकि टैप टैप के अंदर हमारे आइटम निकल रहे हैं, चाहे वो घटिया हो चाहे वो घटिया से घटिया हो। तो आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे टैप टैप कर लिया। अब मैं यहाँ पे तीस यूसी में क्रेट को ओपन कर देता हूँ, क्योंकि भाइयों हमारे दस यूसी वाले बाउचर तो ख़त्म हो चुके हैं। आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे फिर से एक क्रेट को ओपन किया तो मुझे इसके अंदर से दो स्टोन मिले हैं। मतलब आज मेरा लक इतना ज़्यादा घटिया है कि मेरा नंबर दो से ज़्यादा बढ़ ही नहीं रहा है। मतलब आज मैं दो नंबर ही हो गया हूँ, मेरा इसके अंदर से मात्र दो कॉइन और दो स्टोन निकल रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे टोटल इकहत्तर क्रेट को ओपन कर दिया और मेरा इसके अंदर से अब तक कोई भी ढंग का आइटम नहीं निकला है। भाइयों मेरी इतनी क्रेट ओपनिंग कभी भी खराब नहीं गई है जितनी मेरी आज जा रही है। आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर मेरे मात्र दो कॉइन दो स्टोन ही निकल रहे हैं। आज bgmi वालों का मेरे से दो नंबर का पाला पड़ चुका है। bgmi वाले मुझे आज दो नंबर दिए जा रहे हैं। आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे फिर से एक क्रेट को ओपन किया तो मुझे इसके अंदर से भी दो कॉइन मिले हैं।
भाइयों bgmi वाले दो नंबर ही हैं, इसीलिए वो मुझे बार बार दो नंबर दिए जा रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं मुझे फिर से इसके अंदर से दो स्टोन मिले हैं। भाइयों मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि bgmi वालों को जब हम लोगों को कॉइन ही देने हैं तो उन्हें क्रेट के अंदर इतने आइटम क्यों देने हैं? मतलब क्रेट के अंदर उनका इतना आइटम देने से क्या मतलब है जब वो हमारे क्रेट ओपनिंग में निकलते ही नहीं है। उन्हें तो हम लोगों को क्रेट के अंदर मात्र कॉइन देने चाहिए जिससे हम आइटम को रिडीम कर सकें। आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे फिर से एक क्रेट को ओपन किया और मेरा इसके अंदर फिर से पेन निकला है। मतलब भाइयों मेरा चौथी बार पेन निकला है और इस पेन के अंदर मुझे चौदह कॉइन मिले हैं क्योंकि मेरा टेन एक्स पिछली बार हो चुका था। तो चलिए भाइयों अब मैं यहाँ पे अपने पोसाइडन को लगा लेता हूँ क्योंकि हमारे गोकू की हवा तो निकल चुकी है। मतलब हमारा गोकू करेक्टर तो पंचर हो चुका है, हमारा गोकू किसी काम का नहीं रहा आज। पिछली बार हमारा गोकू का लक बहुत ज़्यादा काम किया था, लेकिन इस बार तो हमारा गोकू फूक चुका है। तो आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे पोसाइडन को यूज करके एक क्रेट को ओपन किया तो मुझे फिर से दो कॉइन मिले हैं। मतलब आज मेरा तो इन दो कॉइन को देख देख कर सर दर्द करने लगा है। मैं तो बिल्कुल ही परेशान हो गया हूँ इन दो कॉइन को देखकर। अगर आपके क्रेट ओपनिंग के अंदर कोई ढंग के आइटम निकले हैं तो आप लोग हमें प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बिल्कुल भी मत बताना, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं मेरी तो क्रेट ओपनिंग बिल्कुल ही झंड जा रही है। अब तक मेरा इसके अंदर से दो कॉइन के अलावा कुछ भी नहीं निकल रहा है। हर क्रेट के अंदर दो कॉइन, दो स्टोन, दो कॉइन, दो स्टोन। मतलब bgmi वालों ने तो इस क्रेट ओपनिंग के अंदर मेरी मार के रखी है और मेरा इसके अंदर से कोई भी आइटम नहीं निकाल रहे हैं। आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे फिर से एक क्रेट को ओपन कर दिया है और आप लोग देखना हमें इसके अंदर भी दो नंबर मिलने वाला है। देखिए भाई हमें इसके अंदर फिर से दो स्टोन मिले हैं। मतलब आज की तारीख में मेरा दो नंबर ही क्राफ्टन से पाला पड़ चुका है, जिसके अंदर मेरे मात्र दो नंबर के आइटम निकल रहे हैं, दो नंबर के कॉइन और दो नंबर के स्टोन। इसके अलावा मेरा इसके अंदर से कोई भी आइटम नहीं निकल रहा है। भाइयों ये मेरी लास्ट क्रेट है, तो चलिए मैं इसे भी ओपन करके देख लेता हूँ। और आप लोग देखिए मुझे इसके अंदर से भी दो नंबर ही मिलेगा, क्योंकि आज अरे भाई साहब चलो कोई बात नहीं, घटिया से घटिया आइटम हमें इसके अंदर एक मिनी मटेरियल भी मिल चुका है। चलो फाइनली कुछ तो हमें bgmi वालों ने अलग दिया इस क्रेट से। तो चलिए भाइयों हम बीपी कॉइन से भी एक क्रेट को रिडीम करने वाले हैं, क्योंकि मेरे पास पचानवे हज़ार बीपी कॉइन है। तो आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे दस सप्लाई क्रेट को ओपन कर दिया है। मुझे पता है भाइयों सप्लाई क्रेट के अंदर भी हमारा कोई भी आइटम नहीं निकलेगा, क्योंकि सप्लाई क्रेट हो, प्रीमियम क्रेट हो, क्लासिक क्रेट हो, चाहे कोई भी क्रेट हो, bgmi की सारी क्रेटें एक से एक घटिया हैं। आप लोग देखिए मेरी इसके अंदर से एक ही एम निकली है, लेकिन ये ए के एम मेरे किसी काम की नहीं है, क्योंकि ये ए के एम मेरी सदियों पहले निकल चुकी है। मतलब जब क्राफ्टन वाले पैदा नहीं हुए थे, ये गेम भी पैदा नहीं हुआ था, उससे पहले ये वाली मेरी ए के एम सप्लाई क्रेट के अंदर निकल चुकी थी। आप लोग देखिए bgmi वालों ने मुझे फिर से यही ए के एम चिपका दी है। तो भाइयों आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे डिसमेंटल करके बीपी कॉइन ले लिए हैं। अब मैं बीपी कॉइन से फिर से एक फिफ्टी यूसी के वाउचर को रिडीम कर लेता हूँ। हो सकता है भाइयों कि हमारा लास्ट क्रेट के अंदर ही एक सूट निकल जाए, कुछ पता नहीं है गेम के अंदर और ज़िंदगी के अंदर कब क्या हो जाए, किसी को कुछ नहीं पता।
तो चलिए भाइयों हम इसके अंदर अपनी लास्ट क्रेट को भी ओपन करके देख लेते हैं। तो चलिए bgmi क्राफ्टन तुम्हारी जय हो, यहाँ पे हमारी लास्ट क्रेट है, इसके अंदर भी हमें दो कॉइन दे दो क्योंकि हमें इसकी ही ज़रूरत है। आप लोग देख सकते हैं भाइयों, जब मैंने कॉइन मांगा तो bgmi वालों ने मुझे इसके अंदर पेंट दे दिया। मतलब मेरी अब तक इसके अंदर से अपग्रेड गन नहीं निकली है, लेकिन मेरे इसके अंदर से गन के सारे स्कोप और पेंट निकल चुके हैं। तो भाइयों यही थी हमारी आज की सबसे अनलकी क्रेट ओपनिंग। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। भाइयों अगर आपको प्राइम प्लस परचेस करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप लोग हमारे चैनल पर वीडियो चेक कर लीजिए। उस वीडियो को देखकर आपकी हंड्रेड नहीं two hundred percent prime plus purchase हो जाएगी। तो भाइयों अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much friends, thanks for watching, take care, bye bye and love you guys. भाइयों जाने से पहले मैं आपको एक बात बताना तो भूल ही गया कि आपको इस वीडियो का पार्ट थ्री भी देखने को मिलने वाला है, क्योंकि मैं इसे एक्सूट को हंड्रेड परसेंट निकालने वाला हूं। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको वो वाली वीडियो नेक्स्ट मंथ में देखने को मिलेगी। Bye friends.
Audio Jungle.